मित्रो पना आपके मर्द फिर्ज उपसित हुआ हूँ एक नई कहानी सुनाने के लिए शीर्शक है क्यों उठाना पड़ा मासीता हो अधिया तो ये उस समय की बात है जब लंका का पतन हो चुका था लंका की जय हो चुका था और विमीशम लंका का राजा था शासन कर रहा था और राम बाले अरुध्या में था राम सवान बैठे हो थे अचानक विभीशन दौरते हुए आये कि हे ब्रभू मुझे बचाईये बगवाण ने विभीशन का स्वबत किया विभीशन को संतना देकर बिठाया एक आसन पर और विभीशन से कहा है है विभीशन तुमारे स्वक्रतापी भै नहीं कि बचा हो जिस से तुम्हें विभीशन ने बताया है ड्रभू मस्मूलकासुद नाम का ऐसुद्ध है जो कुम कर्नत का कुत्र है उससे मुझे अपने प्राणों काश्ट्रा है और मैं भाग कर आपके पास आया हूं उसने मेरी लंका पर आक्रमा कर दिया छे महिने तक ये द्धचलाद हम लोगों ने बहुत कोशिश करी लेकिन उसको परास्त नहीं कर पाए और उसने ये कहा कुल घाती विविशं में तुझे पहले मालूगा और उसके बाद अपने पिता के त्यारे गाम को मालूगा तो है कर वो मेरी रच्चा किया कि सुनकर भगवान ने पुश्व विवान का अभान किया तथा लक्ष्मण और भरत सहित अपने कई सैनित लंका को भेज दिये तथा बाकी सेना भी लंका के ये रवाना कर दी और भगवान स्री राम भी लंका पहुंच गये लंका में युद्ध हु विवा भेंका लिद्ध हुआ प्रचंड युद्ध हुआ था लेकिन वो मूल का सुष्व प्रभू के सैनिकों पर भारी पढ़ रहा था तब भगवान सोच में पढ़ गया पढ़िए अब क्या पढ़ों फिर भगवान लिद्ध में शामिन हुए इतनी देर में मूल का सु छे आगर लाफ जोड़ू दिया था जूँ कल और और ब्रह्मा जी को स्मा डिया दृаз रहा तो उसको ब्रतान लिया था मुलका 1997रा ब्रह्मा जी के ब्रतान दृश्च के इतना शक्तिशारी हो गया थो कि कोई भी उसका कुछ नहीं विगाल दा तो ब्रह्मा इंर वक्री ने तृणत्रिव भ्र्वान विक गार exempt आप इसको मार नहीं सकते हैं क्योंकि मैंने इसको वर्दान दिया है कि तेरी मृत्यू एक नारी के ही हाथ होुए जाएए और माता सीता को भूलाइए क्योंकि एक बार इसने रिशियों उन्मुनियों के बीच में एक बार में कहा था ये उस चंड़ी सीता की वज़े से मेरे कुण का नाश हो गया तो एक उनी ने इसका विरोद किया तथा उसको श्राप दिया कि वही चंड़ी तेरा काल रनेगी अब उसका श्राप सफर होने का समय आ गया है दूब आप माता सीता को बलाइए माता सीता के पास तुरत पुष्प गुमान गया माता सीता सब जान लिया वहां बैठकर और वो जाकर उस पुष्प गुमान पे बैठ देए और युद के लिए चली जैसे ही युद भुई मी आई माता सीता क्रोग से उनका नुख लाल हो गया तथा उनके शरीर से एक चाया लुपी देवी प्रकट हुई चाया लुपी चंडी जो प्रकट हुई उसने जाकर युद्र करना आरणड गिया इदर वो मून का सुल वो गुफान था वो मून का सुल प्रोट में वन्गों के पीछे धाड़ा और रड़ूमी में पहुच गया जैसे ही उसने देखा कि चाया सुलुप चंडी वहां शस्त्र लिए खड़ी हैं माता ने कहा आज मैं तेरा काल बनकर आई हूं और मैं तुझे आज जीवी तुझी चुन हुई माता चंडी ने उससे यग युद्ध लाड़ंड किया युद्ध में उसके हाथ पैल में बाण लगे लेकिन फिर सही हो गया बहुत ब्रचंडी लिद्ध हुआ उसके बाद माता ने एक दिव्यावत से उसका सर धर से अलग कर दिया उसका शीश भंग कर दिया तथा उसकी मत दे प्रत्वी पर गिर पड़ी तथा माता ने जो चंडी देवी थी उन्होंने जाकर मासीता की शरीर में फिल से स्थान धरन किया और फिर विजो सब मनाते हुए वापस अपने का युद्ध युद्ध चले गए तो आज जो मने आपको कथा बताई यह कथा आपको कैसी लगी मैं आप से फिरुला कात करूआ तो आप मैं आपका साथी आप से तिदा चाहता हूं इस सबह में आप से अभी सोथी फिरुला काती तब तक के लिए नमस्वाद करूए